दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल भर्ती यानी कहा जाए नियुक्ति पत्र के संदर्भ में आप सभी के लगातार कमेंट आ रहे हैं कि भैया आखिरकार हम लोगों के नियुक्ति पत्र का वितरण कब होगा। तो बिल्कुल यहाँ देख पा रहे हैं आप सभी को झकझोर देने वाली एक सूचनाएँ आ रही हैं। कहा जा रहा है चुनाव की भेंट चढ़ी भर्ती, नहीं मिलेगा नियुक्ति पत्र। जाहिर सी बात है, आपको पता है 23 फरवरी जो है आप सभी के नियुक्ति पत्र के वितरण की बात कही गई थी, लेकिन अगर देखा जाए माननीय कोर्ट के द्वारा आपके इस नियुक्ति पत्र वितरण पर पूरी तरह से रोक लगा दिया गया। तो सवालों के घेरे में अब भर्ती उठ रही है। तमाम अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनके कॉल्स आ रहे हैं कि भैया आखिरकार इसके लिए एक बड़े धरने की तरफ चला जाए। तो यहाँ देखिए, जब इस चीज़ को आप देखेंगे तो थोड़ा सा कष्ट आपको ज़रूर होगा, नहीं मिलेगा नियुक्ति पत्र। सरकार की मंशा बिल्कुल साफ नज़र आ रही है। कहा जा रहा है 15 मार्च नियुक्ति पत्र वितरण की डेट फर्जी। आपके बीच में कल एक video clip sorry audio clip viral की जा रही थी, जिसमें 15 मार्च के नियुक्ति पत्र वितरण की डेट कही जा रही थी, लेकिन हमने शाम को ही वीडियो बनाकर उस जो है ऑडियो क्लिप को खारिज किया, यानी मैंने आपको स्पष्ट किया कि आपकी जो ऑडियो क्लिप वायरल की जा रही है वो पूरी तरह से फर्जी है। नीचे यहाँ देखिए 26 फरवरी राजस्व परिषद का घेराव। जी बिल्कुल, जितने भी अभ्यर्थी यूपी लेखपाल के हैं उन सभी से मैं निवेदन करना चाहूँगा कि 26 फरवरी को राजस्व परिषद का घेराव करने चल रहे हैं। जितने भी अभ्यर्थी हैं सभी से निवेदन है, रिक्वेस्ट है, प्रार्थना है कि आप 26 फरवरी को अपने हक के लिए जो है राजस्व परिषद लखनऊ आप ज़रूर पहुँचे। हालांकि अभी इस मुद्दे पर पूरे डिटेल्स के साथ चर्चा करते हैं, तो फाइनली हम इन सभी मुद्दों पर चर्चा करेंगे। दोस्तों मैं हूं संजय, आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मैं निवेदन करूंगा कि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। सबसे पहले यहाँ देखिए आपके बीच में आज के जो अपडेट्स है, इधर कहा जा रहा है लेखपाल भर्ती चयनितों को नियुक्ति पत्र के लिए करना होगा इंतज़ार। यहाँ देखिए आगे कहा जा रहा है सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर राजस्व परिषद ने लेखपाल भर्ती में चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र वितरण में अग्रिम आदेश तक रोक लगा दी है। आगे कहा जा रहा है कि अब नियुक्ति पत्र पाने के लिए अभ्यर्थियों को सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का इंतज़ार करना होगा। जब भी किसी भी चीज़ के मामले को अगर देखा जाए तो अगर सुप्रीम कोर्ट या किसी भी कोर्ट के इंतज़ार करना पड़े तो आपको थोड़ा सा भारी लगता है, चूँकि आपको कोर्ट का जो है नियम कानून पता ही है कि वो कब तक लटका रहे, ये आने वाला वक्त तय करेगा। नीचे देखिए कहा जा रहा है परीक्षा का आयोजन उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने किया था। अंतिम चयन परिणाम 30 दिसंबर 2023 को निकाला था, जिसमें कुल आठ हज़ार पचासी पदों के सापेक्ष सात हज़ार नौ सौ सत्तासी पर ही अभ्यर्थियों का चयन किया गया था। दरअसल लेखपाल चयन को लेकर आए मामले हाईकोर्ट में चल रहे हैं। सिंगल बेंच ने आयोग के पक्ष में निर्णय दिया था। इसी आधार पर आयोग ने परिणाम जारी किया था। आगे कहा जा रहा अंतिम चयन परिणाम जारी होने के बाद कुछ अभ्यर्थी सुप्रीम कोर्ट चले गए। सुप्रीम कोर्ट ने 13 फरवरी को नियुक्ति पत्र बांटने पर यहाँ 13 फरवरी की बात कही जा रही है, जो कि ये गलत है, यहाँ 23 फरवरी होना चाहिए था, ठीक है। तेईस फरवरी को नियुक्ति पत्र बांटने पर रोक लगा दी थी। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के डबल बेंच को चार हफ्तों में लंबित मामलों का निस्तारण करने का आदेश दिया है। यानी यहाँ स्पष्ट कहा जाए तो सुप्रीम कोर्ट ने जो है डबल बेंच में चल रहे मामले को लेकर चार हफ्ते यानी एक महीना तो आपका वैसे ही सीधे सीधे चला गया, ठीक है। अगर एक महीना चला गया तो आपकी जो भर्ती है आपको पता है चुनाव चलेगा, आचार संहिता लग जाएगी। और अगर आचार संहिता लग गई तो हालांकि यूपी ट्रिपल एस सी आयोग आयोग जो है चुनाव आयोग से परमिशन लेगा। अगर चुनाव आयोग से परमिशन मिल जाता है तो ठीक है, अन्यथा की स्थिति में आपकी जो भर्ती प्रक्रिया है या कहा जाए जो है नियुक्ति पत्र का वितरण है वो पूरी तरह से रोक जाएगा, ठीक है। भाई अगर चुनाव आयोग फैसला देता है या चुनाव आयोग परमिशन देता है तब तो मिलेगा, अन्यथा की स्थिति में मामला अटक जाएगा। और यहाँ मैंने कल शाम को एक अपडेट्स आपको दिया था कि 15 मार्च नियुक्ति पत्र की बात कही जा रही थी, लेकिन वो 100% पूरी तरह से फ्रॉड निकली। प्लीज़ आप बच्चों के अरमानों के साथ खिलवाड़ ना करें, ठीक है। जो लोग इस जो है वीडियो क्लिप ऑडियो क्लिप को वायरल किए हैं, प्लीज़ ऐसा ना करें। बच्चे वैसे भी जो है परेशानी का सबब बन गए हैं, ठीक है। अब यहाँ देखिए 26 फरवरी राजस्व परिषद का घेराव, इधर देख लीजिए आप सभी के द्वारा ये थंबनेल बनाकर भेजा जा रहा है। जैसा कि यहाँ देख सकते हैं, यहाँ स्पष्ट भी किया जा रहा है कि 26 फरवरी लखनऊ चलो, सभी लेखपाल भाई बहन सोमवार को राजस्व परिषद पहुँचे। याद रखना अपने हक की लड़ाई स्वयं लड़नी होगी, किसी के भरोसे मत बैठो, उठो जागो और अपने हक की लड़ाई लड़ो। यहाँ देख लीजिए कहा जा रहा है नवचयनित लेखपालों को नियुक्ति दो, भाई भी इनका हक ही है। ये देखिए कल की अपडेट्स है, ठीक है। यहाँ पर भी बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका फाइनल सिलेक्शन बिहार शिक्षक भर्ती में हो गया था, लेकिन वो नियुक्ति पत्र लेने के लिए बिहार से जो है रिज़ाइन देकर चले आए। अब उनके समक्ष रोजी रोटी का संकट बिल्कुल खड़ा हो गया है। आप इस कॉलम को देख लीजिए, खुद ब खुद आप समझ जाएंगे, ठीक है। तो क्या आपको जो है नियुक्ति पत्र का इंतज़ार करना होगा? क्या चुनाव आयोग की भेंट चढ़ेगी या नहीं चढ़ेगी, ये 26 फरवरी को पूरी तरह से स्पष्ट होगा। प्लीज़ आप जितने भारी से भारी संख्या में आ पाएंगे उतना ही आपके लिए बेहतर होगा। भाई अगर 2000 3000 भी अभ्यर्थी आ जाते हैं तो हम एक बेहतर परिणाम तक ज़रूर पहुंचेंगे। फिलहाल के लिए आप क्या चाहते हैं प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके अवश्य बताइएगा, ठीक है।
तो जैसा भी होगा हम लेखपाल के संदर्भ में पल पल की अपडेट्स चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करेंगे और आगे कैसे क्या रणनीतियाँ होंगे इस पर भी हम साझा करते रहेंगे, ठीक है। तो आशा करते हैं दी गई जानकारी से आप संतुष्ट हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो समाप्त करते थैंक्स, धन्यवाद।